वेल्गम दोस्ते वीडियों वे बात करेंगे इस वक्त सोशल मीडिया पर क्या वाइरल चल रहा है ओला की सीगी ओ फावी शगरवाल वर्सेज कुनाल कामरा पूरा ममने शेयर करेंगे आपके साथ इस वीडियो में साथ इस साथ पिग बॉस के अंदर महराजी के बाद अब र सारे कंटेस्टिंस है वो किस तरीकी की हरकते कर रहे हैं वो भी वीडियो काफी वाइरल है चोड़े बड़े अपडेश के साथ इस वीडियो में शुरू करेंगा आपके साथ सबसे पहली अपडेट जैसे कि आपको पता है कि ओला के सीओ भावी शगरवाल और कुरार कामरा भारत का नाम रोशन है भारत के अंदर अपनी एक कंपनी और इतनी बड़ी के लोग उनका इस्तमाल कर रहे हैं तो अपने आप में अच्छी बात है लेकिन सवाल यहां यह खड़ा होता है कि जो कंप्लेंट से उनको भी समझना चाहिए जो कंजूमर से उनकी बात भी रखन रही है बोल रही से मतलब है कि कहीं कुछ प्रॉबलम तो कहीं कुछ प्रॉबलम कई लोगों का यह तक दावा है कि कस्टमर सर्विस अच्छी नहीं मिल रही है कई लोग अलग दावा कर रहे हैं कि डिले है कई चीजों में तो यह सारी कंप्लेंट्स है एक रिपोर्ट तो ये भी निकल के आए थी कि एक मैने के अंदर 80,000 कंप्लेंट्स देखने को मिली है ओला की इनी वेहिकल्स पर तो साफ सी दी बात है कि जो कस्टमर सर्विस है ओला की वो कहीं न कहीं सवाल के कटखरे में अब छोटे-छोटे जो यूजर्स होते हैं वो तो ट्वीट करते हैं ल और ये बाइक और स्कूटी जिस कंडिशन में है साफ सीधा दिख रहा है कि जिस हालत में उन्हें रखा हुआ है लग नहीं रहा कि उन पर कोई काम भी चल रहा है वो यूज ही पढ़ी है अब इस से यहीं दर्शाने की कोशिश की जा रही है कि कस्टमर सर्विस पर सवाल इ कि जिन लोगों ने थी ओला इवी बाइक्स ली हैं स्कूटी ली है क्या उनके लिए कोई बोल भी रहा है तो सवाल ये था कि क्या कंजूमर्स की आवाज भी है क्या वो ये डिजर्ब भी करते है कि इतना पैसा खर्श करने के बाद कुछ ही महीनों में जब कोई इसी प्रॉ को या देखिए भाविश का कहना है कि अब जब तुम परवा करने लग गए हो कुनाल कामरा को टैक करते हुए कहते हैं कि अब जब तुम परवा करने लग गए हो तो आओ मिल करके इसमें मदद करो मैं तुम्हें इस से भी जाना पैसे दूंगा जितना तुम्हें इस ट्व ही होने, इससे साफ समझ में आता है कि वो कितना serious है, उन complaints को ले करके, तो कुनाल कामरा के उस tweet का जवाब वो ऐसे देते हैं, आगे लिखते हैं कि अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते, यानी मैंने जो offer दिया है, वो नहीं ने सकते, तो चुप से बैठो, हमें focus करने दो कि हम issue को कैसे resolve करे real customers के हम expand कर रहे हैं अपने service network, बहुत जल्दी सब ठीक हो जाएगा अब यहाँ पर तो कई ऐसी वीडियो हैं, tweets हैं, जो लगातार social media पर फैल जाते हैं जहां लोग बढ़ चड़कर कि अपने ola ev, जो bike scooty है, उसकी complaint करने लग जाते हैं, कि कैसे उनके साथ क्या condition है, बाइक दिखाने गए, तो वहा customer जो कह रहे हैं उन्होंने क्या जवाब दिया, यह सारा experience वो share करने लग जाते हैं, कुनाल और भाविश के post के नीचे, और sell-ups आ जाता है, यह complaint का sell-ups आ जाता है, कई लोग लगातार इस तरीके की photo, video share करने लग जाते हैं, सीधा कहते हुए कि किस तरीके की condition में उनकी ola ev है और अभी तक बनी नहीं है, उनको टाला जा रहा है, किसी की complaint है कि complaint ही नहीं है, यानि serious नहीं है कोई, और इसका मतलब यह नहीं है, कि देश भर में इस तरीके के हालात हैं, बिल्कुल हो सकता है कि एक तरफ बिल्कुल customer service ही होगी, लेकिन एक तरफ ऐसे भी लोग है, जो complaint करते रह जाते हैं, उनकी कोई complaint नहीं लेने को तयार या अगर ले भी लिए है, तो उसमें इतना delay हुआ है, कि उनको अभी तक काम हो करके नहीं मिला, ऐसे भी लोग होंगे, तो उनकी कौन सुनेगा, अब यहाँ पर कुनाल कामरा यह दिखाते हैं, एक वीडियो शेर करके कि किस तरीके से audience जो है, वो उनका स्वागत कर रही है, यानि कोडाल यह बताना चाते हैं, कि जिसको वो failed comedy career बता रहे हैं, वो उतना failed नहीं है, तो इस तरीके की बात चलने लग जाती है, और घमंडी बुलाया जाने लगता है, उस tweet के बाद भाविश अगरवाल को, अब यहाँ पर इस वीडियो को शेयर करने के बाद भाविश लिखते हैं, कि चोट लगी, दर्द हुआ, आजा customer service, बहुत काम है, I will pay better than your flop shows पेजियो, तो लगातार personal heating देखने को मिल रहा है, show your audience how much you truly care and whether you are only gas and BS, यानि कुल मिला करके भाविश का यह कहना है, कि कुनाल कामरा को pay किया गिया है, ऐसे tweet करने के लिए ताकि ओला की company का नाम बदनाम कर सके यह इस तरीके का पूरा भाविश का जो tweet है, वो समझ में आ रहा है, कि उनको लग रहा है कि कुनाल को पैसे मिले हैं, ओला को बदनाम करने के लिए इस तरीके का दावा कर रहा है उन्होंने, कि तुम्हें जितने पैसे मिले हैं, उस से ज़्यादा मैं दूंगा तो इसका मतलब यही निकल के आता है दूसरा लगातार यह कहना है कि तुम्हारे flop show से ज़्यादा पैसे दूंगा flop show से ज़्यादा पैसे दूंगा तो लगातार comedian की उपर indirectly यह directly target किया जा रहा है उनके carrier पर अब भावेश की इस tweet का जवाब देते हुए कुनाल कहते हैं, कि क्या तुम पूरा पैसा refund कर सकोगे यानि यह सारी बाते तो जाने दो कि तुम मुझे refund कर सकते हो, मुझे तुमारे पैसो की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है तुम देखाओ कि तुम कितनी परवा करते हो इसका जवाब देते हुए भाविश कहते है कि हमारे पास काफी programs है customers के लिए कि अगर service delay होती है तो उनको genuinely, जो genuine customer होते है उनको resolve करने के लिए और आगे कहते हैं कि मैं फिर से कह रहा हूँ कोशिश मत करो, इससे बाहर चले जाओ या आओ और इस काम को देखो वहाँ बैट करकी criticize मत करो अब यहाँ पर refund की बात जब कुनाल कामरा ने उठाई और इस बात को बिना address किये भाविश निगल गए तो कुनाल कामरा उनको फिर याद दिलाते है कि अगर आप 100% यानि 100% refund नहीं कर सकते तो मैं आपको एक option देता हूँ option यह कि एक दू महिने अगर किसी को गाड़ी खरे दे हुए और उनको problem हुई तो उनको 85% किसी को तीन महिने हुई और तब problem हुई तो 75% किसी को चार महिने हुए और उसके अंदर problem हुई तो 65% कुनाल आगे कहते हैं कि मैं आपको email address भी दूँगा और उनके सारे messages भी दूँगा ताके जो पैसे हैं consumers तक पहुत जाए इसका जवाब देते हुए भावेश लिखते है कि comedian बनना सके चौदरी बनने चले है यानि फिर से वो refund वाली बात को खा गए और ये कहा कि comedian बनना सके चौदरी बनने चले यानि कुराल कह रहे हैं कि आप customers को refund कर दे जिनको EV गाड़ी खरीदने के बाद से प्रॉब्लम हो ये होला कि अगर किसी का एक महीने दो महीने के अंदर ही प्रॉब्लम हो गया तो उनको इतने परसेंट किसी के दो तीन महीने में हुआ तो उनको इतना तो लगातार refund की बात कर रहे थे अगरा उन लोगों की आवाज उठाने की कोशिश कर रहे थे जिनकी आवाज कोई भी नहीं उठा पा रहा है जयाँ अब महीने के अंदर 80,000 complaints कोई मामूली बात तो नहीं लगातार इनकी आवाज कोन उठा रहा है यह क्या protest कर रहा है यह कुछ बोल रहा है क्या यह report साई नहीं है सवाल तो यह है और जिस तरीके से भाविश जवाब दे रहा है इसे साफ समाझ में आता है कि वो अपनी customer service को, complaints को किस तरीके कैसे देखते है अब यहाँ patrolling यह चलने लगती है कि भाविश के मुताबिक सोचके देखिए जिस तरीके से भाविश बाते कर रहे है उसके मुताबिक अगर आप customer care को call करते है अपनी problem बताते है तो आपको customer care वाला कहेगा कि भाविश प्राब्लम तो ठीक है कि बदनाम करने के लिए पैसे दिये जा रहे है tweet के पैसे दिये गए है इस तरीकी की बाते वो करते रहे गए और usual जो है वो लगातार नीचे अपनी complaint करते रहे गए अब एक और update निगल के आ रही है बिग बॉस से अब जैसे के मैंने कली बताया था बिग बॉस के अंदर पहुचे हुए थे आनिरूद अचारिया जिया आनिरूद अचारिया वो ही है जिन्नोंने Bollywood को criticize किया indirectly गाड़ी चला देते है footpath पर सोने वालोग पर इस तरीकी की बात करी rape की वज़ा Bollywood बताया यानि ये सारा बयान दे दिया आज जितने rape हो रहे हैं ये rape करना सिखाया किसने Bollywood ने ये तो footpath पर सोने वालों की उपर गाड़ी और चड़ा देते हैं और इसके बाद फूर उटके चलेगा तो social media पर तो पहले यही चला कि ये अच्छा तरीका हो गया है कि पहले criticize करो और फिर जो है fame कमाने के बाद वापस से वही चले जाओ जहाँ criticism कर रहे थे जिसका criticize करके जो नाम कमाया आप famous हुए वही पहुँच जाओ अब तो ये भी खबर आई है कि रज़त दलाल भी पहुँचे हुआ है और तो और बीजेपी के जाने माने जिया स्पोक परसन तजंदर पाल सिंग भगा काफी viral रहते है Twitter पर और किस तरीके से वो इन्दू, मुसल्मान और विपक्ष पर जो निसाना साते रहते है वो लगातार देखने को मिलता है अब सवाल ये है कि इनको बुलाने का क्या मकसद हो सकता है सोशल मीडिया पर ये समझा जा रहा है कि इनको बुलाने का मकसद ये है कि दुनिया को दिखाया जाए कि ये कैसे है असलियत में कैसे है हकीकत क्या है इनकी क्योंकि बिग बॉस का जो पूरा सेटप देखने को मिल रहा है लगातार होई इन्फिलिंशर्स को बुला रहा है और उनसे उनको काफी रीच मिल रही है टी आर्पी मिल रही है इसमें कोई दोराई नहीं है सल्मान खान भी जानमूच करके ऐसे लोगों को पिक कर रहे है जो पहले बॉलिवोर्ड या कभी उनको खुद को क्रिटेजाईस करते थे उनके सामने जिस तरीके से वो भीगी बिल्नी बन के खड़े हो जाते है मुझे लगता सल्मान खान को अलंगी मज़ा आ रहा है अब रज़त दलाल जो के इतने शेर बनते हैं वो सल्मान खान के सामने आगे emotional कहानिया बता रहा है अपनी यहां तक कि तदिंजर पाल सिंग भगगा यह समझ नहीं आया कि अपनी आदी अदूरी पैंड खुन दर के वह क्या कर रहा है थे कुछ लोग समझ रहा है कि कई पिशाप करने तो नहीं कड़े हो गए कुछ लोगों को लग रहा है कि पतनी यह क्या कर रहा है और इनको पता होना चाहिए चारों तरफ कैमरे होता है यह कैसी अरकत करने कड़े हो गाई और दूसरी तरफ बिग बॉस का भी इनकी हर एक बात रिकॉर्ड होगी इनका हर एक अमल इनका हर एक काम जब रिकॉर्ड होगा तो समझ में आ जाएगा कि यह जो इंफ्लोइंसर बने फिरते हैं क्या वापते ही इस लायक है कि लोग इनको फॉलो करें आपको क्या लगता है कॉमेंट में अपनी राय ज़रूर बताईए मिलूंगा आप सब इस अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल लगए